लेटेस्ट यूज अपडेट के लिए आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकॉन को दबाना ना भूले सत्रा महिने तक बंद रहने के बाद माथेरान टॉय ट्रेन फिर से शुरू हुई लगातार दो डिरेलमेंट के बाद इसे साल 2016 में बंद कर दिया गया था बरसात में यहां के पहाड वाटर फॉल में बदल जाते हैं महराश्ट्री के रायगर जीले में स्थित माथेरान हिल स्टेशन दुनिया की उन गिनी चुनी जगहों में से एक है जहां खतरनाक रास्ते होने के कारण किसी भी कीस्म की गाडियां ले जाने पर सख्त बैन है टूरिस्ट को यहां ट्रैवल करने के लिए ट्वाय ट्रेन का इस्तिमाल करना पड़ता है जो उंचे पहाडों के किनारे बेहद खतरनाक रास्तों से होकर गुजरती है खाई के किनारे ट्रेन चलाने वाले ड्राइवर को यहां खास ट्रेनिंग दी जाती है जो बेहद सावधानी से ट्रेन को खाई के बगल से ले जाता है सफर के पहले टूरिस्ट को भी इस रूट पर सावधानी बरतने की चितवनी दी जाती है माथेरान को देश के सबसे चोटे हिल स्टेशन का दरजा मिला है वैसे तो साल भर ही माथेरान में कुदर्ती सुन दर्ता के अधभुत न जारे देखने को मिलते हैं लेकिन जून से अगस्त यानी बारिश के दिनों को छोड़ कर बाकी समय मौसम बेहत सुहावना रहता है। बरसात में यहां के पहाड वाटर फॉल में बदल जाते हैं। माथेरान में देखने के लिए इबिस से ज्यादा वियू प्वाइंट, जीले और पार्क हैं। जिन में मंकी प्वाइंट, इको प्वाइंट, मनूर्मा प्वाइंट, सन्राइज और संसेट प्वाइंट प्रमुक हैं। लिटल चॉक और चॉक वाइंट से नवी मुंबई की ओर के बेहत कूपसूरत नजारों का लुथफ लिया जा सकता है।